हाई मैंने विजमिकेश और आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं उन सारे स्टॉक्स के बारे में जेव स्टॉक्स आपको इन बजडे के अंदर में लास्ट सेवन डेज में आने वाले सिर्फ साथ दिन के अंदर में आपको एक अच्छा सा प्रॉफिट दे सकता है आपको एक बड़ा प्रॉफिटिवल्स इंवेस्टर बना सकता है क्योंकि कल बजडे है हमारा और उसी के हिसाब से जितनी जो भी आज लिस्ट में हमारे पास है सारे सारे स्टाइक्स को मैंने कलेक्शन किया है सिर्फ बजडे के हिसाब से जो आपको सिर्फ सेवन डेज का टार्गेट है उसी सेवन डेज के टार्गेट में आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाकर depressed स्कता है तो आज हमका मेरे हमारा पहला स्टाक्स जो है जिस पर हम बात करने वाले वो है हमारा राजा इनर्जी मोबिलिटीज लिमिटेट यह स्टॉक्स जैसे कि आप देख रहे हो, यह स्टॉक्स इंगर करता है, और यह स्टॉक्स कहां पर ख़रा है, क्या है, कैसे है, आज बहुत ही ज़ादा, मैं इन वे टाइम्स ना लेते वे, मैं आप डिसकस करना चाहरा हूँ, दो तरीके से हम इसको दूल्स को यूज करेंग दूसका टेक्निकल स्टॉस को हम दूस करेंगे, और यह आज हम यह भी देखेंगे इसका टार्गिट क्या है, विदिन सेवन देज में क्या यह टार्गिट हमें अचीव करके दे सकता है, या अगर हम हम हमारा राजा इनर्जी मोबिलिट इस लिमिटेट के हम स्टॉक्स के बारों में बात करें तो इसका टोटल्स, क्यापिटल्स जो है, वो मार्केट क्यापिटल्स जो वो है 15,202 करोर के हैं, और इसका करेंट प्राइस वो 889 का चल रहा है, स्टॉक पी रेस्यो 18.6 है, बुग वेल्डू 331 है, अगर डिविदेंस देखें तो यह कंपनी अच्छी है, और रो से ही इसका 20.2 परसंट है, अगर हम देखें तो वो 14.8 परसंट है, अगर इंटरंस एक्विल्डू के हिसाब से देखें तो 846 है, और डिट टू एक्विटी इसमें 0.02 है, तो काफी एच्छा है, इसका फंडमेंट इस दिख भी रहा है, एपिस इसका 45 5.9 है, और प्रॉफिट ग्रोथ 24.8 परसंट के हिसाब से ग्रोथ भी कर रहा है, अगर हम इसका करेंट एसका के देखें, जो कि करेंट एससे डिवाइट बाइकर एक्रियाबिलिटी सोता है, वो वो ही निकल के आ रहा है, अगर हम आरा पित्रस स्टोर को देखें तो वो 9 आ 5.9 है परसंट है, और अगर हम इसका थोड़ा सा पब्लीक होल्टिंग भी देखें तो वो 30 परसंट बनता है, किसी भी स्टॉक्स को, वो स्टॉक्स हमारा अगर हम उसके हिसाब से देखें तो बो तीसरे फर्म इंट्रेंसिक वल्लू, करेंट ग्राम नमर्स और बुक वल्ल है तो 584 है वो भी बहुत जादा करीब है तो हम इसको इस स्टॉक्स को ओवर विल्यू स्टॉक्स नहीं मानेंगे, नहीं अंडर विल्यू के स्टॉक्स मानेंगे, अगर हम विल्यू के साब से देखें तो आल्मोस्ट 2.5 के नियरवाट आते हैं, इसकी कंप्लीट जो फंड स्टॉक्स का है तो फंडामेंटल से में सिर्फ इतना देखा कि यह स्टॉंग है या नहीं है, इसमें इक कैपविलिटीज है यह जो मैं बोल रहा हूँ वहां पर जाकर आपको एक अच्छा सा टार्गिट सकता है है या नहीं, सिर्फ इतना जाननी के लिए हमने इसका फंड इसमें देखें तो वह ग्रांट फादर साता है, इसमें क्या मैं देख रहा हूँ कि यह आप देखो कि लास्ट इसमें तीन्च है लास्ट फूर यह इसको मैं लेक्रा हूँ आज 24 में हम ख़रे हैं 23, 22, 21, 20 में देखें तो यह स्टॉक्स नेरवर 21, 20 और 21 में काफी ज़्या तो उसके बाद एक कप स्ट्रक्शर बनके तयार हूँ रहा है, इस कप स्ट्रक्शर में मैं यह देख रहा हूँ कि लास्ट इसमें, यहां पर यह स्टॉक्स जो है आपका इस सड़े पर यह ब्रेकाउट दे रहा है इस मन्त में, अगर हम नेक्स्ट में जाएं, विक्ली चा तो यहां पर भी बहुत एक क्रिस्टल के लिए पुक्चर सामने आह रहा है, यह ब्रेकाउट पे खड़ा है, को भी स्टॉक्स अगर ब्रेकाउट पे खड़ा होता है, तो एक अच्छा गासा वहां से भूम्मेंट आगी है, और जैसे कि कल बजट दे भी है, नेक्स्ट और बेस्ट अपर्शुनीटी है कि हम इसको ग्रैब करें और भाइं करें इसके भीर मानों क करते हैं, तो मैंने आपको जैसा कहा है कि J historically time नहीं देना है, सिर्फ 7 trading base कर से जादा हम इसमें investment भी लीज़ करने wellbeing आपको वहां पर भूम्मेहां करना है, और spend賃 यह वह उत्को में परफिट लिखें तो उन्हाल है में तो कि आपको 10 to 20 थोजन्स भी हैं तो आप जाता है इसे 2 सेर्स करिए बाइपर, 2 सेर्स थी सेर्स आप लीना है, अगर 3 सेर्स भी लेते हैं, यहां से 889 से थोजन्स में ज्यादा 200, यह बाइप 600 आपको बंग रहे हैं, सिर्फ 3 सेर्स करने के बाद आपको बंग रहे हैं, 7 ट्रेडि जो आपका इसमें 990 जैसे ही आता है, और 990 से लेके 1000 के बीच में आपको प्राफिट बुक कर लेना है, अगर आपका प्राफिट 980 और 1000 के बीच में इसमें भी आप प्राफिट जन्रेट करके आप वहां से निकल सकते हैं, ठीक है, आपको अगर लगता है कि नहीं प्राफिट करें, अपना इनलेसिस को भी चेक करें, कैसा लगता है, तो आप वहां से आगे जा सकते हैं, अब नहीं नहीं हैं कि आप अपनों से एक चीज और कहना चारू, आप हमारा वीडियो देखते तो जरूर है, आप उनको लाइक नी कर रहे हैं और नहीं करें कि प्लीज इसको लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा मेहनत होता है कि अलग लग स्टाक्स को घूल के लाना जो ब्रेक आउट पे खड़ा है, जहां से आप एक अच्छा सा अपरचुलिटी बना सकते हैं, एक अच करें कि अच्छा सूर कि अइब कर दो लाईब करें, क्योंकि अच्छा सा अच्छा साफ।